आइए नाजरीन, आज हम आपको seekh kebab बनाने की एक ऐसी recipe देते हैं जिसके लिए कि बारबेक्यू की ज़रूरत नहीं है और दूसरा यही recipe जो है ये Handi kebab के लिए भी इस्तेमाल होती है। इसके लिए हमने वन के जी मिन्स लिया है, one and a quarter teaspoon full हमने सॉल्ट का लिया है, one and a quarter teaspoon जो है वो हमने क्रश्ड चिलीज़ का लिया है। फाइव टू सिक्स हमने green chillies ली हैं, थोड़ा सा फ्रेश coriander है। Medium to large size three onions लिए हैं, वन एंड हाफ इंच की हमको जिंजर चाहिए होगी। थ्री क्वार्टर टी स्पून जो है वो होल coriander है और थ्री क्वार्टर टी स्पून ही हमने cumin सीड्स के लिए हैं, यानी कि धनिया और ज़ीरा। सबसे पहले जो अनियंस थे उनको हमने स्लाइस करके चॉपर में डाल लिया है, coriander भी काट के इसमें डाल लिया है और साथ ही हमने green chillies जो थी five to six green chillies वो इसमें डाल ली हैं। जिंजर को इस तरह स्लाइस कर लें ताकि उसके टुकड़े ना रहें और इन सब चीज़ों को हमने अब चॉप कर लेना है। इसके बाद जो होल coriander और cumin सीड्स थे उनको हमने थोड़ा सा पैन में रोस्ट कर लेना है। इनकी जैसे ही खुशबू आए आप इनको कूट लें। ये कोई वन एंड हाफ टी स्पून जो है ये भर के तैयार हो दोनों चीज़ों का बना हुआ मसाला जो है। सॉल्ट एंड चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल लेने हैं। अब आपने इस चॉपर में मिन्स डाल देनी है। ये इसलिए ज़रूरी है मिन्स को चॉप करना कबाबों के लिए कि अगर आप इसको चॉपर में नहीं पीसेंगे तो ये kebab जो हैं आपके टूट जाएंगे। कीमा जो है इसमें पिस तो जाएगा लेकिन यकजान नहीं होगा। इसको आपको निकाल के थोड़ा सा जो है वो हाथ से मिलाना पड़ेगा। अब जो है हमने पैन इनको तलने के लिए स्टोव पर रखा है जिसमें हमने थोड़ा सा कोई one to two tablespoon oil जो है वो डाला है। अब ये देखिए kebab जो हैं इनको आपने तल लेना है थोड़ा बहुत, फ़ौरन ही ये लाल होने लग जाएंगे। इनकी साइड थोड़ी बहुत आप बदल लें। थोड़ी देर के लिए आपने ढकना है इसलिए कि आपने इनको अंदर से भी पकाना है। Kebab जो हैं ये हमारे हो चले हैं, थोड़ी देर बाद इनको खोल कर देख लें और इनको फिर हमने एक पॉट में निकाल देना है जिसके दरमियान में हमने एक छोटी सी स्टील की कटोरी रखी हुई है। अब जो पैन है उसको आपने kebab तलने के बाद साफ़ कर लेना है किचन टॉवल से और इसके बाद फिर थोड़ा सा ऑयल डालकर उसी तरह पर बाकी के kebab जो है वो तलते रहना है। बनाने लगे आपने देखा कि हमने हाथों को पानी लगाया है, उससे ये होगा कि ये कीमा जो है ये आपके हाथों को चिपकेगा नहीं। ये देखिए हमारे kebab जो हैं ये बहुत तेज़ी से तैयार हुए हैं और इनको हमने अपनी पॉट में रख लिया है और दूसरी तरफ जो है वो हमारी लकड़ी जलकर कोयला बन गई है। ये लकड़ी जो है ये हमने अब उस कटोरी में डाली है, उसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ये देखिए कितना इसमें से धुआं निकला है और इस पॉट को अब हमने अच्छी तरह बंद कर देना है। हमारे seekh kebab जो हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इन सीख कबाबों में से थोड़े से लेकर उससे आपको Handi kebab बनाना सिखाते हैं। आप यकीन कीजिए कि ये Handi kebab जो हैं ये पहले ख़त्म होंगे और seekh kebab बाद में। इनकी तैयारी के लिए हमको चंद एक चीज़ों की ज़रूरत होगी, जिसमें सबसे पहले तो हमने फोर लार्ज साइज़ के seekh kebab लिए हैं, थ्री लार्ज साइज़ के हमने रेड टोमेटोज़ लिए हैं, वन मीडियम साइज़ का हमने अनियन लिया है, फ्रेश coriander लिया है और four to five green chillies ली हैं।
थ्री क्वार्टर टी स्पून हमने सॉल्ट लिया है और थ्री क्वार्टर टी स्पून ही हमने फ्लेक्ड चिलीज़ के लिए हैं। हाफ़ टी स्पून होल coriander लिया है और हाफ़ टी स्पून हमने cumin सीड्स लिए हैं। अब हमने सबसे पहले अनियन जो है उसको पॉट में स्लाइस किया है, उसमें हमने थोड़ा सा cooking oil डालना है और इसको पिंक कर लेना है। होल coriander और cumin सीड्स को हमने रोस्ट कर लिया है। लाल हो तो इसको आप हाथ से कूट लें। अनियन जो है वो हमारे पिंक हो गए हैं। अब हम इसमें टोमेटोज जो है वो काट कर डाल लेते हैं। seekh kebab जो है उनको हमने इस तरह काट लिया है एंगल से। कुछ लोग जो हैं वो HANDI KEBab केबे की तरह भी बनाते हैं, मोटे पेट वाले kebab जो होते हैं, चोंच वाले। लगते तो वो बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन मेहनत तलब काम है, तो इतनी पेशेंस तो हमें नहीं है कि हम एक एक kebab बनाकर HANDI KEBab बनाएं। अब ये देखिए हमारा मसाला जो है ये करीबन तैयार है। इसको हमने थोड़ा सा भून लेना है, पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए और ऑयल जब आपको अलग से दिखाई देने लगे तो इसमें आपने chillies और सॉल्ट जो है वो डाल देना है और साथ ही जो आपने coriander और cumin सीड्स पीसे थे वो डाल लेने हैं। अब हमने इसमें seekh kebab ऐड किए हैं और इसको थोड़ा सा हमने हिला लेना है। हीट हमने बिल्कुल लो कर देनी है और इसके ऊपर हमने फ्रेश coriander जो है वो काट के डाल देना है। साथ ही हमने green chillies जो है वो भी इस पे स्लाइस करके डाल देनी है और इसको अब आपने थोड़ी देर के लिए ढक देना है, दम कर देना है कोई फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए धीमी आंच पर। ये देखिए अब हम इसको खोल कर देखते हैं, हमारे HANDI KEBab जो हैं ये तैयार हैं। बहुत मज़ेदार बनती है ये डिश, नए दौर की नई डिश है। बहुत कम ऐसी रेसिपीज़ हैं आज के दौर की जो नई हों और अच्छी भी हों, तो ट्राई कीजिए। खुदा करे कि ये आपको पसंद आए और आपकी बहुत अच्छी तैयार हो। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।